हिमाचल प्रदेश हिंदू सार्वजनिक धार्मिक संस्थान एवं विन्यास अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी का गठन इसीलिए किया गया था कि प्रदेश के बड़े मंदिरों में श्रद्धा से चढ़ाए गए करोड़ों रुपए मंदिरों के विकास के काम में आए। लेकिन हमीरपुर जिला में स्थित Diyotsiddha मंदिर ट्रस्ट अपने न्यासियों को लाखों रुपए बांटकर श्रद्धालुओं के चढ़ावे के पैसों की बेकदरी कर रहा है। आरटीआई से जुटाई जानकारी के मुताबिक पिछले साल साढ़े तीन वर्षों में Diyotsiddha मंदिर ट्रस्ट चौदह लाख तेरह हजार सात सौ दस रुपए ट्रस्टियों की जेब में डाल चुका है। मंदिर ट्रस्ट ने वर्ष 2018 में एक लाख छियानवे हजार तीन सौ तीस रुपए, दो हजार उन्नीस में चार लाख उनसठ हजार बयासी रुपए, दो हजार बीस में तीन लाख चार हजार आठ सौ बारह रुपए और दो हजार इक्कीस में सितंबर माह तक चार लाख तिरपन हजार चार सौ छियासी रुपए अपने ट्रस्टियों की जेब में डाल दिए हैं। आरटीआई के तहत एक लिस्ट भी मिली है जिसमें सिलसिलेवार ये बताया गया है कि किस ट्रस्टी को किस वर्ष कितना पैसा Diyotsiddha ट्रस्ट ने दिया है। प्रश्न ये उठता है कि जब ब्रजेश्वरी देवी मंदिर ट्रस्ट कांगड़ा, शिव मंदिर न्यास बैजनाथ, मंदिर ट्रस्ट चिंतपूर्णी और मंदिर ट्रस्ट चामुंडा देवी जैसे बड़े मंदिर अपने ट्रस्टियों को मानदेय या भत्ते का एक भी पैसा नहीं देते तो Diyotsiddha मंदिर ट्रस्ट किस खुशी में श्रद्धालुओं के चढ़ावे का पैसा ट्रस्टियों की जेबों में भर रहा है? क्या ये जानबूझकर किया गया है या फिर श्रद्धालुओं की नेक कमाई पर ये ट्रस्टियों का डाका है? मांग तो ये भी उठ रही है कि सभी ट्रस्टियों को दिया गया धन रिकवर कर मंदिर के खजाने में जमा कर विकास कार्यों पर लगाया जाए। बड़ा सवाल ये है कि एक ट्रस्टी को कितनी बार ट्रस्ट का मेंबर मनोनीत किया जा सकता है। जांच इस विषय पर भी किए जाने की मांग उठ रही है कि हिमाचल प्रदेश हिंदू सार्वजनिक धार्मिक संस्थान एवं विन्यास अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी की धज्जियां ट्रस्ट ने कितनी बार उड़ाई है, किसको कितना मानदेय दिया गया है वो भी आपको बताते हैं। अमीचंद शर्मा को चौबीस हजार दस रुपए, प्रेम सिंह डडवालिया को उन्नीस हजार नौ सौ साठ रुपए, योगराज कालिया को सत्ताईस हजार नौ सौ पचास रुपए, केशव दत्त को तिरतालीस हजार दो सौ दस रुपए, कैप्टन सुरेंद्र सोनी को छब्बीस हजार दो सौ तीस रुपए, पुरुषोत्तम चंद शर्मा को इक्कीस हजार तीन सौ रुपए, हरनाम सिंह को ग्यारह हजार चालीस रुपए, प्रेमचंद को छह हजार एक सौ रुपए, सुरेश चौधरी को आठ हजार छह सौ रुपए, सोमदत्त को सात हजार नौ सौ तीस रुपए मानदेय दो हजार अठारह में दिया गया है। वर्ष 2019 की अगर बात करें तो वर्ष 2019 में नरेश शर्मा को छियासठ हजार सत्तर रुपए, श्याम सिंह को इकहत्तर हजार एक सौ नब्बे रुपए, सुरेश चौधरी को छियानवे हजार पाँच सौ सत्तर रुपए, सुरेश शर्मा को इकतालीस हजार तीन सौ तीस रुपए, रमेश शर्मा को इकहत्तर हजार तीन सौ साठ रुपए, रामेश्वर दत्त शर्मा को बासठ हजार दो सौ दो रुपए और सोमदत्त को पचास हजार तीन सौ साठ रुपए मानदेय दिया गया है। अगर वर्ष 2020 की बात की जाए तो वर्ष 2020 में नरेश शर्मा को तेईस हजार चार सौ छह रुपए, श्याम सिंह को सैंतालीस हजार चार सौ तीस रुपए, सुरेश चौधरी को तिरतालीस हजार सात सौ चालीस रुपए, सुरेश शर्मा को बाईस हजार छह सौ चौदह रुपए, रमेश शर्मा को पचहत्तर हजार छह सौ चालीस रुपए, रामेश्वर दत्त शर्मा को पचास हजार चौबीस रुपए, सोमदत्त को इक्कीस हजार दो सौ रुपए और सरला शर्मा को बीस हजार सात सौ अठावन रुपए मानदेय दिया गया है। वर्ष 2021 सितंबर तक की अगर बात की जाए तो वर्ष 2021 में नरेश शर्मा को नवासी हजार सात सौ साठ रुपए, श्याम सिंह को नब्बे हजार नौ सौ अस्सी रुपए, सुरेश चौधरी को सतावन हजार आठ सौ चालीस रुपए, सुरेश शर्मा को सत्रह हजार तीन सौ चालीस रुपए, रामेश्वर दत्त शर्मा को अठासी हजार छह सौ बीस रुपए, सोमदत्त को चौवन हजार नौ सौ साठ रुपए और सरला शर्मा को बावन हजार नौ सौ छियासी रुपए मानदेय 2021 में सितंबर तक दिया गया है। आरटीआई एक्टिविस्ट दिनेश कुमार शर्मा ने जुटाई जानकारी से पता चला है कि श्री गोपाल मंदिर डमटाल मंदिर ट्रस्ट ठाकुर द्वारा देई जी साहिब पोंटा साहिब मंदिर ट्रस्ट श्री ब्रजेश्वरी मंदिर कांगड़ा, शिव मंदिर न्यास बैजनाथ मंदिर ट्रस्ट चिंतपूर्णी अपने ट्रस्टियों को एक भी पैसा मानदेय या भत्ते का भुगतान नहीं करते, जबकि Diyotsiddha मंदिर ट्रस्ट लाखों रुपए ट्रस्टियों को बांटता है। ये सारी जानकारियां, आंकड़े और तथ्य संबंधित मंदिर अधिकारियों, सहायक आयुक्त और तहसीलदारों से आरटीआई में लिए गए हैं और समाचार प्रकाशक के पास भी सुरक्षित हैं।